इस देश की असलियत जिसे आप पहचान नहीं रहे हैं, जिसको आपकर प्रचार छुपा रहा है, ये असलियत जो आप भुगत रहे हैं, इसके बारे में मुझसे ज्यादा आप जानते हैं, और जो प्रचार आप देखते हैं, इसका जूट आप समझते हैं, जब आप सवाल उ से मिली अध्यापकों से मिली किसानों से मिली जिनको पीटा गया जब उन्होंने प्रदर्शन किया अपना हक मांगा अपना अधिकार मांगा उनको पीटा गया उन पर तमाम कानून लगाए गए रासुका लगाया गया और उनको कहा गया कि तुम देश-द्रोही हो तुम आव कार कहती हैं हम राष्टरवादी हैं भाजप्पा के नेता कहते हैं कि हम राष्टरवादी हैं मैं पूछती हूँ आप राष्टरवादी हैं तो शहीदों का आदर करिए उन शहीदों का आदर करिए जो हिंदू हैं जो मुसल्मान हैं और जो शहीद आपके विपक्ष के नेता के पिता हैं, उनका भी आधर करिए, अगर आप राष्टवादी हैं, तो उन स्वतंत्रता से नानियों का अप्मान करना बंद करें, जिनों ने इस देश की नीव डाली, जिनों ने अपने खून और पसीने से इस देश को अजाद किया, उन महा पुर्षों का आधर करिए, जि अगर आप राष्टरवादी हैं तो चुनाओं के समय पाकिस्तान की नहीं हिंदुस्तान की बात करिए हिंदुस्तान के नौजवानों को बताईए आप उनके लिए क्या करने जा रहे हैं हिंदुस्तान की महिलाओं को बताईए कि आप उनके लिए क्या करने जा रहे हैं हिंद अजिश बर से, नंगे पाउं, हजारों की तादाद में, लाकों की तादाद में, किसान आपके दरावाजे तक आये, तो आप उन से मिले क्यों नहीं, आपने उनसे नगे दर्थ क्यों नहीं पूछा, अगर आप राष्टवादी है तो जब आपके किसी साथी ने किसी महिला के खिलाफ कोई गलत बयान दिया तब आपने इस देश की तहजीब उनको क्यों नहीं सिखाई अगर आप राष्टवादी है कर दोने किसी साथी है